फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी लड्डू और ये वाला जो लड्डू हम बनाएंगे इसमें हम घी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। इन लड्डुओं को बनाने के लिए आपने सबसे पहले कोई भी एक कप या कटोरी सेट कर लेना है। तो सबसे पहले हमने इसके लिए दो कटोरी लेना है नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट, और इसको हमने गैस के कम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है। तो ये देखिए अभी मुझे तीन से चार मिनट के करीब हो चुके हैं। अब हम सेम कटोरी से एक कटोरी डालेंगे इसमें दूध। दूध डालने के बाद हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। बहुत ही जल्दी ये दूध को ऐसे ऑब्जॉर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको ऐसे ही एक दो मिनट के लिए चला लेना है। इसके बाद सेम कटोरी से हम आधी कटोरी डालेंगे इसमें चीनी। मीठा आप इसमें कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने आधी कटोरी चीनी डाली है, आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इससे थोड़ा सा ज़्यादा जो चीनी है वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो अभी हम इसको फिर ऐसे ही चलाते रहेंगे। चीनी जब मेल्ट होगी तो थोड़ा पानी छोड़ देगी, थोड़ा लिक्विड ही ये हो जाएगा। तो आपने इसको तब तक पकाना है जब तक ये अच्छी तरह से कढ़ाई को छोड़ना नहीं स्टार्ट कर देता। तो अभी हम इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। और दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ जो दूध की मलाई होती है ना, वो उबला हुआ दूध हम फ्रिज में रखते हैं उसके ऊपर जो मलाई आती है वो, इसको बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्सचर देगी। वैसे तो हम जब भी नारियल के लड्डू बनाते हैं ना, वो अपने आप ही बहुत ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर उनका आता है, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो जब हम इसमें दूध की मलाई ऐड करेंगे तो ये और भी ज़्यादा इनका जो टेक्सचर है वो क्रीमी हो जाएगा। तो अभी ये देखिए मुझे पाँच से छः मिनट के करीब हो गए हैं और इसने कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो अभी हम गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और आपने ना इसको कढ़ाई में ऐसे पूरी में फैला देना है एक बार। गैस का फ्लेम अब हमने बंद कर दिया। तो एक चम्मच से इसको इस तरह से ना चार पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। इसके बाद जो एक पार्ट है उसको हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो बाकी बचा हुआ हमारा इसके नारियल के लड्डुओं का मिक्सचर है उसको हम ऐसे कढ़ाई में फैला देंगे। और इसमें ना थोड़ा सा मैंने ये एक पिंच लिया था पिंक फूड कलर और इसको दो चम्मच दूध में मिला दिया था। तो ये हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए इसका बहुत ही प्यारा सा जो पिंक कलर आ गया। कैमरे में आपको ज़्यादा डार्क लग रहा होगा पर ये एक्चुअल में इतना ज़्यादा डार्क नहीं है। तो अभी हमने एक प्लेट में वो जो हमने वाइट नारियल का लड्डुओं का मिक्सचर निकाला था और एक में हमने ये निकाल दिया। इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद, पूरी तरह से ठंडा नहीं करना आपने, तो इस तरह से हम वाइट पोर्शन के छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे, बिल्कुल छोटे छोटे इस तरह से। थोड़ा सा पोर्शन आपने हाथों में लेना है और इसके ऐसे छोटे, जैसे छोटे वाली वो चमचम होती है ना, बस वैसे हमने इसके लड्डू बना लेने हैं।
तो ये देखिए, इसी तरह से हम बाकी सारे ये वाइट लड्डू भी तैयार कर लेंगे। इसके बाद मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। हमने जो पिंक वाला मिक्सचर रखा था ना, वो हम लेंगे और उसमें से पहले तो आपने जितने साइज़ के लड्डू बनाने हैं उतना पोर्शन हाथों में लेकर इस तरह से एक बार लड्डू बनाकर देखिए, जितने के साइज़ के अपने लड्डू बनाने हैं इस तरह से। इसके बाद हम इसको थोड़ा सा ऊपर से ऐसे फैला देंगे टिक्की की तरह। और अब हमने जो छोटा वाइट लड्डू बनाया था ना, वो इसके बीच में ऐसे रखेंगे और इस तरह से हाथों से आपने इसको साइडों से घुमाते हुए सेट कर देना है। बहुत ही आराम से इसको आपने इस तरह से सेट करना है और इस तरह से देखिए, तो ये देखिए जो पिंक वाला पोर्शन था वो पूरी तरह से उसके ऊपर कवर हो गया ना। तो इस तरह से हम इसको लड्डू को बना लेंगे, बहुत ही ईजिली ये बन जाएगा। ये देखिए अब वाइट वाला लड्डू है जो बिल्कुल भी नहीं दिख रहा। इसके बाद मैंने ये थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट लिया, उसमें हम इसको इस तरह से कोट कर देंगे। नारियल का बुरादा आप थोड़ा सा प्लेट में ले लीजिए और लड्डुओं को इस तरह से कोट कर दीजिए। इससे ये देखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ये लीजिए, मैंने सारे जो लड्डू हैं बनाकर तैयार कर लिए हैं और इनको नारियल के बुरादे में जो एक बार इनको कोटिंग कर दी है। और जो लड्डू हमने तोड़ा है देखिए वो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना। बाहर से ये बिल्कुल ऐसे पिंक लगेंगे, जब आप इसको काट कर खाओगे तो इसके जो अंदर है वो वाइट वाला लड्डू निकलेगा। बहुत ही देखने में अच्छे लगती है ये।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही यमी डिलीशियस सी मिठाई की रेसिपी। बहुत ही सस्ते में ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार होती है, ज़्यादा इसमें खर्चा नहीं आता, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने कोई भी एक कप या कटोरी मेज़रमेंट के लिए सेट करना है, सारा नाप हम उसी से लेंगे। तो सबसे पहले हमने एक कटोरी ले ली है इसके लिए चावल का आटा। चावल का आटा जो आपको बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाएगा। और चावल के आटे को हमने गैस के लो फ्लेम पे है जो रोस्ट करना है। इसी के साथ हम इसमें मिला देंगे दो चम्मच रवा। बारीक वाली सूजी मैंने यूज़ की है। रवा है जो इस मिठाई को दानेदार टेक्सचर देगा, इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। तो दो चम्मच हमने इसमें रवा यानी सूजी ऐड कर दी है। तो अभी हम गैस के लो फ्लेम पे इसको है जो सात से आठ मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो गैस का फ्लेम है वो लो रखना है। अगर आपने गैस का फ्लेम तेज़ कर दिया ना तो ये जो चावल का आटा एकदम से जल जाएगा, तो मिठाई का टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो हमने ऐसे ही इसको लगातार चलाते हुए सात आठ मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। तो इसमें जो इसका कच्चापन है आटे का वो बिल्कुल चला जाएगा। तो अभी देखिए मुझे जो सात से आठ मिनट के करीब हो चुके हैं। अब मैंने इसमें एक चुटकी डाल दी है पिसी हुई हरी इलायची का पाउडर, इसको बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। और ये हमने लिए दूध की मलाई, जो दूध हम उबाल कर फ्रिज में रख देते हैं ना, उसके ऊपर जो मलाई आती है, तो दो चम्मच भर के हमने इसमें डाल देनी है मलाई के। मलाई है जो इसको बहुत ही अच्छा टेक्सचर देगी। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसके लिए ताज़ी मलाई जो फ्रेश मलाई है वही यूज़ कीजिएगा।
तो अभी हम मलाई को भी इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे और ये मैंने एक कटोरी से थोड़ी सी कम ली है पिसी हुई चीनी। चीनी को आप मिक्सर ग्राइंडर में पीस लीजिएगा और एक कटोरी से थोड़ी सी कम हमने इसमें चीनी ऐड की है। मीठा आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आ, लेकिन जिस नाप से हमने चावल का आटा लिया उसके अकॉर्डिंग है जो इतनी चीनी है इसमें आराम से लग जाएगी। तो अभी हम इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। जो हमने इसमें मलाई डाली है ना वो बहुत ही इस, इसको क्रीमी टेक्सचर देगी। अब हमने सेम कटोरी से एक कटोरी लिया दूध। नॉर्मली रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ ये दूध है, तो एक कटोरी हमने इसके लिए लिया दूध और एक कटोरी हम इसमें डालेंगे पानी। आप चाहें तो इसमें दो कटोरी दूध ऐड कर सकते हैं, पानी की जगह पे आप इसमें सारा दूध ऐड कर सकते हैं। तो अभी हमने ये देखिए इसको ऐसे लगातार चलाते रहना है, गुठलियाँ इसमें नहीं आनी चाहिए और बहुत ही जल्दी ये दूध को ऑब्जर्व कर लेता है। गैस का फ्लेम इस टाइम पे हमने मीडियम कर दिया और इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। जब आपने इसमें दूध ऐड करना ना उस टाइम पे गैस का फ्लेम लो कर देना है। उसके बाद हम इसको मीडियम फ्लेम पे ऐसे पका लेंगे और हमने इसको तब तक पकाना है जब तक ये कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट ना कर दे। इस तरह से इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा ना। तो अब ये देखिए थोड़ा इकट्ठा हो रहा है। अब हम इसमें एक चम्मच डालेंगे देसी घी। घी हमने इस मिठाई में अभी तक बिल्कुल यूज़ नहीं किया था, तो केवल एक चम्मच घी में ये बनने वाली मिठाई है। तो अभी हम इसको ये देखिए अच्छी तरह से मिला लेंगे और पकाना आपने इसको तब तक है जब तक ये पूरी तरह से कढ़ाई को छोड़कर इस तरह से डो फॉर्म में नहीं आ जाता। ये देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको पकने में, बहुत ही जल्दी ये इस तरह से इस फॉर्म में आ जाता है। तो अभी ये देखिए इसने कढ़ाई को जो छोड़ना स्टार्ट कर दिया और ये देखिए इस तरह से इकट्ठा हो रहा है ना, ये देखिए। तो अभी हमारा ये जो आ, मिठाई का मिक्सचर है वो अच्छी तरह से पक चुका है। तो गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और इसको हम ना इस तरह से दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। दो भागों में आपने इसको बांट लेना है इस तरह से। और एक पार्ट है हम ऐसी वाइट है जो एक प्लेट में निकाल लेते हैं, इसको ऐसे ही रखेंगे। अभी ये जो बचा हुआ हिस्सा है इसमें हम डालेंगे एक चुटकी मैंने येलो लेमन फूड कलर लिया था, उसको थोड़े से पानी में मिक्स कर लिया है। अब ये आप पे डिपेंड करता है, आप चाहें तो इसमें कलर ऐड कर सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते तो ऑप्शनल है, आप इसकी जो बिल्कुल वाइट वाली मिठाई इसकी बना सकते हैं। तो ये आधा पोस्ट जो हमने पोर्शन रखा था उसमें ये देखिए इस तरह से कलर अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। तो अभी हमने इसको निकाल लिया एक प्लेट में और हाथों पे थोड़ा सा लगाएंगे देसी घी, घी या ऑयल आप लगा सकते हैं, और इसको एक बार अच्छी तरह से मसल लेंगे। ये देखिए देखने से ही आपको इसका टेक्सचर पता चल रहा होगा ना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये जो बनकर तैयार हुआ है। तो अभी हम हाथों से एक बार इसको इस तरह से अच्छी तरह से मसल लेंगे। इसी तरह से जो हमने सफ़ेद वाला इसका पार्ट रखा था, हाथों पे ऐसे ही थोड़ा सा घी लगाकर उसको भी एक बार अच्छी तरह से मसल लेते हैं। मिठाई बनाने में ये बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और इंग्रेडिएंट बहुत कम है, बहुत ही सस्ते में बहुत ही यमी मिठाई ये बनकर जो तैयार हो जाती है। तो अभी हमने ये देखिए ये दोनों पोर्शन इसके ले लिए हैं। अब हम एक जो हमने येलो वाला हिस्सा लिया था ना, ये देखिए उसका एक इस तरह से आपने छोटा सा पार्ट बना लेना इस तरह से।
इसी तरह से हम एक छोटी सी बॉल इसकी वाइट वाले पार्ट की लेंगे और उसको भी इस तरह से बना लेंगे। ये देखिए जैसे वीडियो में पता चल रहा है ना, इसी तरह से। अब हम ये दोनों हिस्से इस तरह से इकट्ठे रखेंगे और ऐसे अपने हाथों से इसको रोल कर देना। ये देखिए इस तरह से हाँ, सिलेंड्रिकल शेप में हम इसके रोल बना रहे हैं। और ये देखिए बहुत ही, ये देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना। इस तरह से बहुत ही ईजिली ये तैयार हो जाते हैं। मैंने थोड़ा सा लिया डेसिकेटेड कोकोनट, नारियल का बुरादा, उसमें हमने इसको कोट कर दिया जिससे इसकी लुक है और भी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। और ये मिठाई ना बिल्कुल मार्केट की मिठाई की तरह देखने में लगती है। तो ये हमने एक रोल इसका और तैयार कर लिया, इसको भी इसी तरह से कोट कर लेंगे नारियल के बुरादे में। तो ये लीजिए हमने सारी मिठाई बनाकर तैयार कर ली। और एक छोटी सी कटोरी हमने चावल के आटे की ली थी, उससे ये देखिए ट्वेंटी रोल है जो बीस पीस इसके बनकर तैयार हुए हैं। और एक मैं तोड़ कर दिखा देती हूँ, ये देखिए बहुत ही क्रीमी, बहुत ही सॉफ्ट ये बनते हैं। इस मिठाई को आप स्टोर करके जो एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके फ्रिज में रख दीजिए। और आपके लिए एक ऐसी बर्फ़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ जो छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले जो एक कटोरी ले लिया गेहूं का आटा। नॉर्मली जो आटा हम चपातियाँ बनाने के लिए यूज़ करते हैं, घर में रोटियाँ बनाने के लिए, वही वाला आटा है। तो एक कटोरी हमने आटा ले लिया है और इसको हम गैस के लो फ्लेम पे ऐसे ही है जो चार से पाँच मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। अभी हम इसमें घी ऐड नहीं करेंगे। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, गैस का फ्लेम है जो लो रखना और मेज़रमेंट के लिए आपने एक कप या कटोरी शुरू में ज़रूर सेट कर लेना। तो अभी ये देखिए आटे को भूनते हुए मुझे जो चार से पाँच मिनट के करीब हो चुके हैं। अब हमने सेम कटोरी से आधी कटोरी लिया है मेल्टेड देसी घी। घी को पहले हमने हल्का सा गर्म कर लिया। तो अभी मैंने थोड़ा सा एक से दो चम्मच घी इसमें से बचा लिया, अगर लगेगा तो हम वो घी भी इसमें ऐड कर देंगे। तो अभी हम आटे को है जो घी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो बचा हुआ घी भी मैंने आप इसमें जो डाल दिया, आप चाहें तो एक से दो चम्मच घी इसमें कम भी डाल सकते हैं। तो अभी हम घी को आटे में अच्छी तरह से मिला देंगे और क्योंकि पहले हमने इसको चार पाँच मिनट के लिए रोस्ट कर लिया तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा घी डालने के बाद इसको रोस्ट करने में। और जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे इसका टेक्सचर चेंज होता जाएगा। और ये देखिए जैसे जैसे हम इसको भूनते जा रहे हैं ये थोड़ा फ्लफ़ी सा भी होता जा रहा है और साथ ही साथ ये घी भी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। तो आपको पता चल जाएगा, एक तो जैसे आटा अच्छी तरह से भुनेगा तो इसमें से बहुत ही प्यारी सी खुशबू आने लग जाएगी, कलर इसका चेंज हो जाएगा। और जब इसको ऐसे कलछी से चलाओगे ना आप तो आपको हल्का फील होगा ये आटा और साथ ही साथ ये साइडों से घी भी रिलीज़ करना छोड़ शुरू कर देगा। ये देखिए ऊपर से शाइन सी आ गई है ना इसमें आटे में, आपको पता चल रहा होगा वीडियो में कि ये देखिए इसने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया। तो आटे को भूनने में हमें जो टोटल है वो दस से बारह मिनट के करीब लग जाते हैं। तो अभी ये देखिए आटा अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है, कलर इसका चेंज हो गया, इसने ऊपर से ये देखिए घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया। घी में एक इसमें आटे में जो एक शाइन सी आ गई है तो गैस का फ्लेम कर दिया हमने बंद। और क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म है तो इसको ऐसे ही हम एक से दो मिनट के लिए चलाते रहेंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना आपने। अभी मैंने गैस का फ्लेम है जो वो बंद कर दिया।
और इसके बाद हम इसको है जो थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो जब तक आटा ठंडा हो रहा है, आपने बर्फ़ी जमाने वाली भी कोई भी ट्रे या इस तरह से प्लेट ले लेनी है और उसको घी या ऑयल से ग्रीस कर देना है, जिससे बर्फ़ी बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर जो थोड़ा ठंडा हो चुका है, अब ये सिर्फ हल्का सा गर्म रह गया। तो अब हम इसमें डालेंगे कोको पाउडर। कोको पाउडर जो बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो ये मैंने जो नॉर्मली स्टील का चम्मच यूज़ करते हैं वही वाला लिया। डेढ़ चम्मच के करीब मैंने इसमें जो कोको पाउडर डाल दिया। आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए तो आप दो चम्मच तक इसमें डाल सकते हैं और कम स्ट्रॉन्ग फ्लेवर के लिए आप इसमें जो एक चम्मच कोको पाउडर ऐड कर दीजिए। इसको भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे। ये देखिए बिल्कुल लग रहा है ना चॉकलेट। तो ये हमने लिया गुड़ पाउडर, जो गुड़ की शक्कर आती है, आधी कटोरी से थोड़ी सी मैंने ज़्यादा ली है, ये हम इसमें डालेंगे। चीनी हम इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहे और गुड़ पाउडर को भी हम इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे। अगर आप इसकी जगह पे गुड़ डालना चाहते हैं ना तो आप गुड़ को एक बार पहले अच्छी तरह से कद्दूकस कर लीजिएगा और गुड़ को कद्दूकस करने के बाद ही आप इसमें मिलाइएगा। तो ये देखिए हमने शक्कर को है जो गुड़ की जो हमने शक्कर ली थी मिक्सचर में उसको अच्छी तरह से मिला दी है। अभी हम बर्फ़ी के इस मिक्सचर को जो हमने थाली रखी थी ग्रीस करके उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको हम अच्छी तरह से सेट कर देंगे। और ये वाली जो बर्फ़ी बनाते हैं हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, चीनी का हमने इसमें बिल्कुल यूज़ नहीं किया और इसको आटे से बनाया, तो ये टेस्ट के साथ साथ आपके लिए हेल्दी भी है। इसको हम इस तरह से देखिए सेट कर देंगे। एक चम्मच से आपने इसको इस तरह से जो ऊपर से सेट कर देना। इसके बाद मैं इस पे डाल रही हूँ थोड़ी सी, ये मैंने खसखस ली है एक चम्मच के करीब पॉपी सीड्स, ये हम इस पे डाल देंगे। आप इसकी गार्निशिंग जैसे भी चाहें कर सकते हैं। और सिल्वर वर्क लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं, बिल्कुल बारीक कटे हुए पिस्ता इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो मैंने ये थोड़ी सी इसके ऊपर खसखस डाल दी है। इसको ऐसे हम चम्मच से सेट करेंगे, देखने में बहुत अच्छी लगती है ये। और ये मैंने थोड़े से लिए हैं बारीक कटे हुए बादाम, उससे मैं गार्निशिंग कर रही हूँ। आप जैसे भी आपको पसंद हो, जिस भी ड्राई फ्रूट से पिस्ता या बादाम आप गार्निशिंग कर सकते हैं। इसको भी हम ऐसे थोड़ा सा चम्मच से दबा देंगे, इसको सेट कर देंगे। इसी तरह से आपने ये देखिए इसको अच्छी तरह से प्रेस कर देना है एक बार। और इसके बाद हम इस बर्फ़ी को है जो 10 मिनट के लिए ऐसे रूम टेम्परेचर पे रहने देंगे। दस मिनट के बाद हम इसमें है जो बर्फ़ी के निशान लगा लेंगे, कट के हम इसमें निशान लगाएंगे। तो ये देखिए 10 मिनट के करीब मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था, हल्की सी ये सेट हो गई है। तो अभी आपने जैसे भी इसके पीसेस कट करने हैं, छोटे या बड़े, आप वैसे ही निशान इसमें लगा सकते हैं, जिस भी शेप में आप चाहें। मैं इस तरह से इसके स्क्वायर शेप में है जो पीसेस कट कर रही हूँ। तो इस तरह से हम सारे इसमें निशान लगा लेंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, बर्फ़ी को जो 10 मिनट के बाद आप इस इसमें जो निशान अच्छी तरह से एक बार लगा लेने हैं। इसके बाद हम इसको है जो एक से डेढ़ घंटे के लिए जमने के लिए छोड़ देंगे। मैं इसको ऐसे ही रूम टेम्परेचर पे रख रही हूँ, आप चाहें तो इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो ये देखिए मुझे डेढ़ घंटे के करीब हो चुके हैं, बर्फ़ी हमारी सेट हो गई है। तो अभी हम इसके पीसेस निकाल लेते हैं।
जब हमने प्लेट को घी या ऑयल से ग्रीस किया होता ना तो बर्फ़ी बहुत ही आसानी से निकल आती है, ये देखिए। तो इसी तरह से हम बाकी सारे पीसेस हैं वो भी निकाल लेंगे। अभी मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ इसका टेक्सचर। ये देखिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बर्फ़ी ये बनकर हमारी तैयार हुई है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ जो खाने में बहुत टेस्टी बनती है और इसको बनाना बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले कोई भी एक कप या कटोरी मेज़रमेंट सेट के लिए सेट करना है। तो आधी कटोरी हमने ली है चावल का आटा और सेम कटोरी से आधी कटोरी ले ली है हमने बारीक वाली रवा सूजी ली है। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि नाप के लिए एक ही कप या कटोरी सेट करना है। तो सबसे पहले हमने जो रवा लिया था और चावल का आटा इसको छलनी से अच्छी तरह से छान लिया है। तो अभी हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और गैस के फ्लेम लो फ्लेम पे हम इसको ऐसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। हम इसमें घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं कर रहे। तो हमने इस चीज़ का ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम लो रखना और इसको ऐसे लगातार चलाते रहना। हाँ, गैस का फ्लेम अगर आपने हाई किया तो ये एकदम से जल जाएगा, कलर इसका जो अच्छा नहीं आएगा और मिठाई भी अच्छी नहीं बनेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, लो फ्लेम पे इसको ऐसे लगातार चलाते रहिएगा। और सूजी और चावल के आटे को लो फ्लेम पे भूनने में जो हमें सात से आठ मिनट के करीब लग जाते हैं। तो अभी ये देखिए जो सूजी और चावल का आटा वो अच्छी तरह से भून चुका है। तो अभी हम इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। अभी सेम कढ़ाई में ये मैंने एक कटोरी लिया दूध और ये मलाई वाला दूध है, इसमें मैंने तीन से चार चम्मच जो दूध की मलाई होती है ना वो इसमें मिक्स कर दी है, वो डाल दी है। तो सेम कटोरी से डेढ़ कटोरी हम ले लेंगे दूध। अभी हम दूध में जो एक उबाल आने देंगे। जैसे ही दूध गर्म हो जाता है इसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो ये मैंने जो एक कटोरी से थोड़ी सी कम चीनी ली है, मीठा आप जैसा भी चाहें थोड़ा सा एक दो चम्मच कम या ज़्यादा भी इसमें कर सकते हैं। तो अभी देखिए हम चीनी को है जो दूध में एक बार अच्छी तरह से घुलने देंगे और इसी के साथ हम इसमें एक से दो चुटकी डाल देंगे हरी इलायची का पाउडर। बहुत ही अच्छा इससे फ्लेवर आता है, आपको पसंद है तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो अभी हम चीनी को अभी इसमें अच्छी तरह से घुलने देंगे, थोड़ी देर के लिए इसको हम ऐसे ही चलाते रहेंगे। तो ये देखिए चीनी है जो दूध में वो अच्छी तरह से घुल चुकी है। तो अभी हमने जो सूजी रखी हुई थी ना और चावल का आटा भून कर रखा हुआ था प्लेट में, वो हम इसमें डालेंगे। तो इस टाइम पे आपने गैस का फ्लेम लो कर देना और एक हाथ से ये जो आटा है इसमें दूध में मिलाते जाना और दूसरे हाथ से हम इसको ऐसे चलाते जाएंगे। इससे जो गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, गैस का फ्लेम इस टाइम पे लो होना चाहिए। तो अभी हम इसको दूध में अच्छी तरह से मिला देंगे। बहुत ही जल्दी है ये सारे दूध को सोख लेता है, सारा दूध ऑब्जर्व कर लेता है, ये देखिए। और हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये एक डो फॉर्म में नहीं आना स्टार्ट हो जाता। जब ये पक जाएगा ना तो अपने आप ही कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर देगा, ये देखिए इस तरह से।
तो अभी जैसे इकट्ठा होने लग गया ना, अब हम इस स्टेज पे इसमें एक चम्मच डालेंगे देसी घी। बस हम इस मिठाई में यही सिर्फ एक चम्मच देसी घी इसमें ऐड करेंगे और घी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे। और ये देखिए इसने कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो जब ये इस तरह से कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर देगा ना, तब तक आपने इसको पका लेना है। और गैस का फ्लेम है जो इस टाइम पे हमने लो रखा हुआ है। तो अभी हम इसको ऐसे इकट्ठा करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये डो फॉर्म में आ गया और ये देखिए बहुत ही ईजिली इकट्ठा हो रहा है। तो मिठाई का हमारा मिक्सचर है जो बिल्कुल रेडी है। तो अभी हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देते हैं और इस मिक्सचर को हम एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और इस टाइम पे अब हम हाथों पे थोड़ा सा लगाएंगे देसी घी, हाथों को इस तरह से ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद इस मिक्सचर को हम हाथों से अच्छी तरह से एक बार ऐसे मसल लेंगे, जैसे आटा गूंदते हैं ना, बस वैसे ही इसको ऐसे अच्छी तरह से सॉफ्ट कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्सचर है हमारा जो मिठाई के लिए तैयार हो गया है। अब हम हाथों पे हल्का सा घी अगर आपको लगे तो आप लगा लीजिएगा। उसके बाद हम इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे। तो आप जिस भी शेप में ये मिठाई बनाना चाहे, रोल बनाना चाहते हैं तो इसके रोल बना सकते हैं, पेड़े बनाना चाहे तो वो बना सकते हैं। तो मैं देखिए इस तरह से इसके जो पेड़े बना रही हूँ, इस तरह से बस। हाँ, हल्का सा हम इसको ऐसे सेट कर देंगे। इसके बाद मैंने लिया डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा, तो उसमें हम इसको इस तरह से कोट करेंगे जिससे इस मिठाई की लुक और भी ज़्यादा अच्छी आ जाएगी। ये देखिए इसके बाद ये मैंने थोड़ा सा लिया है ऑरेंज रेड फूड कलर और इस, और इसको ना थोड़े से पानी में मिक्स कर लिया है, बिल्कुल ऑप्शनल है। और एक हमने ले लिया टूथपिक, इस तरह से इसके ऊपर हम डॉट बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से, इससे जो मिठाई की लुक है ना बहुत अच्छी आएगी और भी अच्छी मिठाई ये लगेगी। तो इसी तरह से हमने ये देखिए सारी मिठाई तैयार कर ली है और इतने इंग्रेडिएंट्स से हमारे ये सोलह पीस है जो सोलह पेड़े बनकर तैयार हुए हैं। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं, टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। और इस मिठाई को आप है जो फ्रिज में आराम से स्टोर कर सकते हैं, छः से सात दिन के लिए आप इसको बनाकर है जो रख सकते हैं।